हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब M.D.U. Help YouTube चालने में आपका स्वागत है मैरसी द्यानद यूनिस्टी रोट तक ही तरप से दो एक्जाम नोटीस जारी की गए है चलिए देखते हैं कौन-कौन से नोटीस आए हैं क्या दियागा है नोटीस के अंदर आप यहां पर देख सते हैं एक्जाम नोटीफिकेशन के सेक्शन में माच चुके हैं जो आपका पहला नोटीस रहा देख लेते हैं यहां पर आप देख सते हैं नोटीफिकेशन 5 और 4 दो नोटीस आए हैं आज यह notice है है, title में सिर्फ इन्होंने notification लिख रखा है दोनों ही notice को download करके देखते हैं क्या दियागा है notice के अंदर यह देखिए दोस्तों notice को मैंने download कर लिया है MD की चरफ से notice जारी कियागा है UG courses के student है, उनके लिए notice रहेगा क्या दिया notice के अंदर कुछ papers की दोस्तों, UG course के जो paper है कुछ paper उनकी exam date class कर रही थी तो इस वज़े से exam date को change किया गया है कौन-कौन से subject के exam है आप आप देख सेते हैं, कौन-कौन से course रहेंगे जो आपका पहला course है, BA 6 semester के जो computer application के जो student है उनका subject रहेगा, information technology in business practical जो subject है उसका exam 28 जुलाइक होना था, अब exam कब होगा, 14 जुलाइक हो ठीगे दोस्तों और जो दूसरी exam date है, BA, BA 6 semester student है इकनोमिक से subject के, international economics है उनका जो exam है, 4 अगस्त कोना था, वो अब exam 16 अगस्त को है आप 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 देख सेते हैं, exam date change कर दीगी है उसके बाद जो तीसरा कॉर्स है, L.L.B. ओनर्स तरियर कॉर्स second semester के जो student है, subject name यहाप आप आप देख सेते हैं, right to information law यहापर previous exam date नहीं दीगी है, जो नई exam date है दोस्तों 18 अगस्त रहेगी ठीगों तो आप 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 देख सेते हैं 18 अगस्त को exam रहेगा, right to information law के जो student है, यहापर आप देख सेते हैं, कौन-कौन से course के exam की date change की गई है, जो आपकी exam की timing है और जो आपका center exam center वो same रहेगा, उनमें कोई change नहीं किया गया, सिर्फ आपकी exam date change की गई कुछ subject की, अब दूसरा notice भी download करके देख लेते हैं, क्या जागा है notice के अंदर, यह देखे दोस्तों दूसरे notice को भी मैंने download कर लिया है, MD की तरफ से notice जारी किया गया, engineering के जो student है, उनके लिए notice रहेगा, क्या दिया notice के अंदर, it is hereby not for information of all concerns that due to some reason, the following papers of BTEK 4th, 6th semester, our schedule will be held as gender, BTEK 4th और 6th semester के जो student है, उनके exam date में कुछ change किया गया है, कुछ से reason के वज़े से, ठीक, दोस्तों, यहाँ पर आप subject name देख सकते हैं, जो आपकी नई exam date कह रहेगी, वो भी देख सकते हैं, कौन-कौन से subject के exam date change की गया है, जो आपका पहला subject है, run, manufacture second, यहाँ पर branch name देख सकते हैं, semester देख सकते हैं, paper ID number 5 अगस्त को इनका exam होना था, अब जो नही exam date है, 10 अगस्त को इनका exam होगा, ठीक हो, 10 अगस्त को इनका exam रहेगा, उसके बाद जो दूसरा सब्दक है, textile processing, machinery, 4 अगस्त को exam होना था, नय exam अब 11 अगस्त को रहेगा, उसके ब चाहरा अगस्त को जो exam था, ठीक है दोस्तों, और 6 अगस्त को आपका exam था, वह अप 11 अगस्त को और 10 अगस्त को रहेगा, यहाँ से आप देख सते हैं, कौन-कौन से subject की exam date को change किया गया है, जो आपका time है exam का, और जो आपका exam center हो आपका same हो ठीक हो, ठीक है, दोस्तों, यह यहाँ से आप देख सकते हैं, कौन-कौन से subject की exam date change की की है, अगर आप इन दोनों ही notice को download करना चाहते हैं, तो link आपको description में मिल जाएगा, आप सीदे notice को download कर सकते हैं, अगर आपको एजान कर इच्छे लिगी तो इस वीडियो को like करे, जाज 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 शेयर करे, पूर हम योटूब चैनल MDU help को जरूर सस्क्राइब करे, थान्यवाद